बारिशों में जब याद आते हो तुम, भीग जाता हूँ मैं मुस्कुराते।
हेलो गाइस, मैं हूं दीक्षांत कामड़े और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल devil creation पर। आज हम एक नए वीडियो ट्यूटोरियल में हैं और हम इसमें Alight Motion का यूज़ करके कुछ कमाल का इफेक्ट क्रिएट करेंगे। आज के ट्यूटोरियल में हम कवर करेंगे लॉक स्क्रीन में जो थीम रहती है वैसा ही इफेक्ट तैयार करने का कोशिश करेंगे, जैसे कि आपने प्रीव्यू में देखा। और हाँ, वीडियो को पहले देखे, समझे, फिर ट्राई करें ताकि कोई डिटेल छूट ना जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Alight Motion ऐप्स को ओपन कर लेना है, प्लस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है। यहाँ पे नाइन बाई सिक्सटीन का रेशो सिलेक्ट करके क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर देना है। तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। अब Alight Motion ऐप्स के टाइमलाइन में ऑडियो, मीडिया या टेक्स्ट ऐड करना हो तो यहाँ पे प्लस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे media, shape, audio, object, elements ऐसे दो चार टूल्स और है। मीडिया पे आ जाना है और जिस फोटो पे आप वीडियो बनाना चाहते हो उसको ले लेना है। फोटो आपका कौन से भी रेशो का रहे। यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप कर देना है और यहाँ पे फिल कंपोजिशन एरिया पे टैप कर देना है। इससे होगा ये कि जितने भी आपका फ़ोटो कम रहेगा वो पूरा फुल कर देगा। अब हमें शेप ऐड करना है, तो इसके लिए बैक जाएंगे, प्लस वाले आइकॉन पे टैप करेंगे और इसे शेप ऐड कर देंगे। अब एडिट शेप पे आ जाना है। यहाँ पे एक्स की वैल्यू पाँच सौ रख लेनी है, वाई की वैल्यू यहाँ पे फुल स्क्रीन आने तक रख लेनी है, स्क्रीन को कवर करने तक। अब बैक चल जाना है, मूव और ट्रांसफॉर्म में आना है और इसे एडजस्ट करके एक साइड में रखना है कुछ इस तरह से। अब बैक चल जाना है। अब फोटो पे टैप कर देना है, इस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है और यहाँ से डुप्लीकेट लेयर कर देनी है। इसे शेप और फोटो को सिलेक्ट कर देना है कौन सी भी एक, और यहाँ पे सेकंड वाले इसमें टैप कर देना है। तो कुछ इस तरह का होगा, ये एक ग्रुप बन जाएगा। अब ग्रुप पे टैप कर देना है, इफेक्ट पे आ जाना है, ऐड इफेक्ट कर लेना है, ब्लर पे चले जाना है और यहाँ पे इनर ब्लर पे टैप कर देना है, स्टैंडर्ड सेटिंग, और ब्लर को थोड़ा बढ़ा देना है जितना भी आपका मन करे।
अब बैक चल जाना है, बॉर्डर एंड शैडो पे आ जाना है, सेकंड वाले आइकॉन पे टैप कर देना है, यहाँ पे शैडो ऑन कर देना है और साइज़ इसकी बढ़ा लेनी है, जितना आपके फ़ोटो को कंफर्टेबल लगे उतना। अब यहाँ से बैक चल जाना है। अब यहाँ पे पीएनजी ऐड करना है, उसकी लिंक मैं ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो मैंने ऐड कर लिया है। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म में जाके थर्ड वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से फ़ोटो आप कम ज़्यादा कर सकते हो और फर्स्ट वाले आइकॉन पे आके इसे आप अपने तरह से एडजस्ट कर सकते हो। अब बैक चल जाना है। अब टाइमलाइन में सेकंड फ़ोटो को ऐड कर लेना है, इसे मूव एंड ट्रांसफॉर्म में जाके एडजस्ट कर लेना है अपनी तरह से। अब बैक चल जाना है, तो यहाँ पे एक शेप ऐड कर लेना है, प्लस वाले को टैप करना है, ये सेकंड वाला शेप ले लेना है और अब इसे ठीक फ़ोटो के ऊपर एडजस्ट कर लेना है। अब बैक चल जाना है। अब शेप को फ़ोटो के साथ मास्क कर देना है, उसके लिए शेप पे टैप करके रखना है और फ़ोटो को पे भी टैप कर देना है। अब ये वाला ऑप्शन पे टैप कर देना है, तो कुछ इस तरह का अपना फ़ोटो बन जाएगा। अब ग्रुप पे टैप कर देना है, बॉर्डर एंड शैडो पे आ जाना है और यहाँ से सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके शैडो एनेबल कर देना है। नीचे आ जाना है, पोजीशन ज़ीरो ज़ीरो रखना है और साइज़ थोड़ी बढ़ा लेनी है, आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो। अब बैक चल जाना है। अब डेट और टाइम डालना है, उसके लिए प्लस वाले को हम टैप करके टेक्स्ट पे आ जाना है। अब यहाँ पे आप जो मर्जी हो टाइम डाल सकते हो, कुछ इस तरह से। इस पे टैप कर देना है, इसे होगा ये कि वो बीच में रहेगा। अब फॉन्ट को चेंज करना है तो रोबोट रेगुलर पे टैप कर देना है। यहाँ से आप कौन सा भी फॉन्ट ले सकते हो, आपकी मर्जी। यहाँ पे एटीन पी टी को थोड़ा ज़्यादा बड़ा लेना है और कलर को वाइट कर देना है। अब राइट पे टैप कर देना है। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है, इसे थोड़ा एडजस्ट कर लेना है टाइम को।
अब बैक चल जाना है। अब हमें डेट ऐड करनी है, तो सेम वैसा ही प्लस वाले आइकन टैप करके टेक्स्ट पे चल जाएंगे, यहाँ पे डेट लिख लेंगे। तो मैंने डेट के साथ टेम्परेचर भी लिख लिया है। अब सेम प्रोसेस जो हमने टाइम के वक्त की थी, और कुछ इस तरह से आएगा। तो इस हरे वाले डॉट को थोड़ा राइट साइड ऐसे कर लेना है। अब इसे भी एडजस्ट कर देना है। अब इस पर एक स्मोक टाइप कुछ करना है, उसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे टैप कर लेना है, शेप ले लेना है, मूव एंड ट्रांसफर पे जाके थर्ड वाले इसमें और इसे फुल कर देना है और इसे नीचे लाना है। अब बैक चल जाना है, कलर एंड फिल में आना है और यहाँ पे इस पर टैप कर देना है। इसे ऐसे पकड़ के कुछ इस तरह से कर देना है। अब वाइट कलर को चेंज कर देना है, बैकग्राउंड के साथ जो मिलता जुलता कलर हो उसे सिलेक्ट कर लेना है। बैक चल ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में आना है, यहाँ पे लाइटन पे जाना है और यहाँ पे स्क्रीन पे टैप कर देना है। कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। और इस शेप को फोटो और ग्रुप के ऊपर रख लेना है कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे सॉन्ग ऐड कर लेना है, उसके लिए प्लस वाले आइकन टैप करके ऑडियो पे चल जाना है और यहाँ से आप जो भी वीडियो के लिए सॉन्ग चूज़ किया है उसे ले लेना है। अब वीडियो के लास्ट में आ जाना है और अभी तक हमने जितना भी क्रिएट किया है उस पर एक बार टैप करके रखना है और उसको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे टैप कर देना है। इससे होगा यू, तो कुछ ऐसा होगा। अब बैक चल जाना है, वीडियो के स्टार्टिंग में आ जाना है, फोटो पे टैप कर देना है, मूव एंड ट्रांसफ़र पे आ जाना है। अब फोटो को लेफ्ट साइड अब राइट कर लेना है, पे एक की फ्रेम ऐड कर देनी है। इस वाले आइकॉन पे टैप कर लेना है, थोड़ा आगे जाके फोटो को नॉर्मल पोजीशन पे लाना है।
अब इन दोनों के बीच में आ जाना है, इस वाले आइकॉन पे टैप कर देना है और कुछ इस तरह का कर्व कर देना है। अब बैक चल जाना है और वीडियो के लास्ट में आ जाना है और फोटो को राइट साइड थोड़ा स्लाइड कर देना है। अब बैक चल जाना है, इफेक्ट में आ जाना है, ऐड इफेक्ट कर लेना है, ब्लर पे चल जाना है, यहाँ पे एक मोशन ब्लर सिलेक्ट कर लेना है, स्टैंडर्ड सेटिंग। फिर से यहाँ पे एक इफेक्ट ऐड करना है, उसके लिए यहाँ पे टैप कर देना है, ऐड इफेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है टाइल्स, स्टैंडर्ड सेटिंग। बैक चल जाना है। तो हमारा वीडियो पूरी तरह से बन के रेडी हो चुका है। चाहो तो आप इसमें लिरिक्स ऐड कर सकते हो। लिरिक्स वीडियो कैसे बनाते हैं उसकी वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं चाहता हूँ कि आप भी अपनी क्रिएशन शेयर करें, कमेंट में बताइए कि आपका वीडियो कैसा बना है और कुछ प्रॉब्लम आए तो मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप फ्यूचर वीडियो से भी अपडेट रहें।